समाजवदी पार्टी के वरिस्ट निता और पूरू मंतरी मुहमद आजम खान की बेटे अब्दुला आजम के दो अलग-अलग पास्पोर्ट का मामला अदालत में विचारत धीन हैं। इस मामले में बचावपक्ष के ओर से गवाँ पेश किये जाने थे लेकिन तारीक पर जब गवाँ नहीं आये तो अदालत ने बचावपक्ष के गवाँ को अदालत में हाजर होने के लिए समन जारी कर दिये। सुनवाई 31 जनवरी को होगी तब बचावपक्ष के गवाँ को साक्ष के लिए अदालत में हाजर होना है। आज मानने नियाले विशेश नाएक मेरिस्टेट श्री शोपीज बंसिल के नियाले में मुहम्मत अद्दुल्ला आजयमखा से संबंद दो पास्पोर्ट का मामला विचारदीन था। यह मामला वर्श 2019 में थाना सिविल लाइंस पर पंचीरत हुआ था। इसमें इनकी खिलाफ अभी हो गये था कि इनोंने दो पास्पोर्ट फरजी तरीके से बनाये हैं। इसमें अभी इनकी साक्ष पूरा हो चोगा है। बचापक्ष के साक्षिय तु आज पतररवली लगी थी। तो इन दो बचापक्ष दोरा कोई साक्षी प्रस्त utilizz नहीं किया गया। इसकार नमानने ने अले दोरा बचापक्षि जो साक्षी थे उन्हें संबन कर दिया गया और पतरावली में दिनां 31-2024 कि ठीथी नियत की गई है तो साक्षी गवाओं को कहते हैं साथ? हाँ गवाओं को संबन किया ऐसा? हाँ गवाओं को संबन किया है हम से जुड़े रहने के लिए हमारे यूटीब चैनल को सबस्क्राइब करें और नए वीडियो की नोटिफिकेशन के लिए बेल आइकॉन को दबाएं। अगर आप यूटीब चैनल को सबस्क्राइब करें और नए वीडियो की नोटिफिकेशन के लिए बेल आइकॉन को दबाएं। अगर आप यूटीब चैनल को सबस्क्राइब करें और नए वीडियो की नोटिफिकेशन के लिए बेल आइकॉन को दबाएं। अगर आप यूटीब फेस्बुक पर देख रहे हैं तो लाइक ज़रूर करें और ज्यादा से ज्यादा शेयर करें।